दोस्तों, यदि आप भी किसी ऐसी चीज़ की तलाश में हैं जो कि आपके हाथ पैरों को बिल्कुल खूबसूरत बना दे, हाथ पैरों की स्किन आपकी ग्लोइंग स्किन हो, हाथ पैरों में कोई भी दाग धब्बे ना हो, कालापन ना हो, बिल्कुल सॉफ्ट खूबसूरत से आपके हाथ पैर हो जाएँ, तो बस मैं आज आपके लिए वही रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके हाथ पैरों से टैनिंग को, कालेपन को दूर करेगी, मैल गंदगी को बाहर निकालेगी, साथ ही साथ आपके हाथ पैरों की त्वचा बिल्कुल ही बेबी सॉफ्ट हो जाएगी, हाथ पैरों की स्किन आपकी स्मूथ होगी, सॉफ्ट होगी। सबसे पहले हम लेंगे शैम्पू। शैम्पू हमारे हाथ पैरों में छुपी हुई गंदगी को, मैल को, पसीने को या धूल मिट्टी को बाहर निकालेगा। साथ ही साथ पैरों से अच्छी खुशबू भी आती है यदि हम एक चम्मच शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं हाथ पैरों को धोने के लिए। केवल एक छोटी चम्मच शैम्पू चाहिए। साथ में चाहिए आपको आधा लेमन। नींबू क्या करता है? विटामिन सी से भरपूर होता है लेमन जूस, एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है नींबू। साथ ही साथ हमारे हाथ पैरों को गोरा करता है, जल्दी हमारे हाथ पैरों पर फाइन लाइंस और झुर्रियाँ नहीं आती हैं यदि लेमन जूस को हम अपने हाथ पैरों की त्वचा पर इस्तेमाल करते हैं। चुटकी भर हल्दी जरूर डालें। हल्दी एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल होती है। यदि हमारे हाथ पैरों में कोई फोड़ा फुंसी है, कोई दाग धब्बा है तो उसे भी ठीक करती है हल्दी। रंग को गोरा करती है, हमारी त्वचा पर निखार लेकर आती है। अगली चीज़ जो कि आज इस्तेमाल करने वाली हूँ वो है टूथपेस्ट। आपको केवल वाइट वाला टूथपेस्ट लेना है, जेल वाले टूथपेस्ट का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। वाइट टूथपेस्ट एक बहुत बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट भी है, हमारी त्वचा में जमे हुए कालेपन को बाहर निकालता है। इस रेमेडी का इस्तेमाल आप अपने दोनों हाथों पर, दोनों पैरों पर करें। इसके अलावा इस रेमेडी को आप अपने घुटनों पर, क्योंकि हमारे घुटने की, हमारे नीज की जो स्किन होती है उसमें बहुत जल्दी कालापन आ जाता। हमारे एल्बो की, हमारी कोहनी की त्वचा होती है जो काली हो जाती है। हमारी गर्दन, कई बार हम लोग गर्दन का ध्यान नहीं रखते हैं, हमारे नेक पर भी कालापन आने लगता है, तो उस पर भी आप कर सकते हैं। ये ना सोचें केवल हाथ पैरों पर करना है, हाथ पैर, अपने कोहनी, अपने घुटनों, अपनी गर्दन पर भी इस पैक को जरूर लगाएं। वीक में दो बार लगाएं, क्या रिजल्ट मिलेगा आपको, सारा कालापन दूर हो जाएगा। एक चम्मच टूथपेस्ट लिया है, इतना लेना है जितना रोज आप लोग अपने टूथब्रश में लगाते हैं, बस वही टूथ उतना ही मैंने लिया है। आधा नींबू का रस डाला है। दोनों को देखिए मिक्स करें, जो झाग बन रहा है ना, जो दोनों चीज़ें आपस में मिलकर रिएक्ट कर रही हैं, वो कालेपन की ज़िद्दी परत को तेज़ी से तोड़ती हैं, तेज़ी से अलग करती हैं कालेपन की परत को। टैनिंग रिमूव होगी, साथ ही साथ दोस्तों आपकी त्वचा पर गोरापन आएगा, निखार आएगा, आपके हाथ पैर बहुत अच्छे हो जाएंगे। इसके साथ ही इस रेमेडी को और पावरफुल बनाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे आधा चम्मच शक्कर के दानों का। शक्कर जो होती है दोस्तों, इसमें ग्लाइकोलिक एसिड होता है, हमारे स्किन के लिए शुगर बहुत अच्छा, बहुत अच्छा ब्यूटी प्रोडक्ट भी है, कह सकते हैं आप शुगर को। शुगर में ग्लाइकोलिक एसिड होता है जो हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब यहाँ पर मैंने शक्कर के बाद दोस्तों टूथपेस्ट आप डाल सकते, आप शैम्पू डालें इसमें, शैम्पू से आपकी त्वचा पर बहुत अच्छी खुशबू भी आएगी, गंदगी भी निकलेगी। और टूथपेस्ट भी नेचुरल ब्लीच का काम करता है। तो ये देखें, अब मैं आपको केवल एक हाथ पर ही लगा कर दिखा रही हूँ, आपको दोनों पैरों पर लगाना है। खासकर हमारे पैरों की त्वचा बहुत ज़्यादा रूखी सूखी हो जाती है। शक्कर के दाने एक स्क्रब के जैसा काम करेंगे। देखिए बीच बीच में जो दाने आ रहे हैं ना, हमारी त्वचा से मसाज करने से रगड़ खा रहे हैं हमारी त्वचा से, और साथ ही साथ ये स्क्रब हमारे हाथ पैरों में जो भी डेड सेल हैं, जो भी मृत कोशिकाएं हैं, उसे तेज़ी से रिमूव करेगा। कमाल का रिजल्ट मिलने वाला है दोस्तों आपको इस रेमेडी का इस्तेमाल करके, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तीन से चार मिनट तक दोनों हाथ दोनों पैरों की मसाज करना है आपको। लेमन जूस जो है दोस्तों आपकी स्किन में जल्दी रिंकल्स नहीं आने देगा, इतना ज़्यादा लेमन जूस फ़ायदेमंद होता है। और जो शुगर होती है दोस्तों वो हमारी स्किन में बहुत अच्छी चमक लाती है। अपने नाखूनों पर भी आप इस नींबू को ज़रूर थोड़ा सा अंदर की तरफ से रगड़ें अपने नेल्स पर। हम लोग ग्रेवी वाली सब्जी खाते हैं ना दोस्तों, तो कई बार ग्रेवी का पीलापन हमारे नेल्स पर भी लग जाता है, इसलिए आप इस तरह से साफ करें। एक पुराना टूथब्रश भी ले सकते हैं आप। तो तीन से चार मिनट तक मैंने बहुत अच्छी तरह से हाथों की मसाज कर ली है। हाथ पैर को धो लेना है। इसके बाद बनाएंगे एक ऐसा पैक बनाएंगे दोस्तों जो कि हमारे हाथ पैरों की त्वचा को सॉफ्ट बनाएगा और स्किन को हाइड्रेट करेगा। कच्चा दूध लिया है, रॉ मिल्क लिया है। कच्चा दूध हमारी स्किन को लाइटन और ब्राइटन करता है, स्किन को सॉफ्ट बनाता है। रॉ मिल्क में जो लैक्टिक एसिड होता है वो हमारी स्किन से कालेपन को तेज़ी से हटाता है। बेसन लिया है दो बड़ा चम्मच, बेसन में डाला है मैंने एक चुटकी हल्दी और साथ में डालेंगे स्किन को हाइड्रेट करने, मॉइस्चराइज करने या ग्लिसरीन या नारियल का तेल। ग्लिसरीन है तो एक चम्मच ग्लिसरीन डालें, यदि इस समय ग्लिसरीन नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल का तेल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हमारी त्वचा पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं आने देता, रिंकल्स नहीं आने देता है। कोकोनट ऑयल जो होता है दोस्तों हमारी त्वचा पर कोलेजन के स्तर को इम्प्रूव करता है, बढ़ाता है, जिससे हमारे त्वचा पर जल्दी फाइन लाइंस और झुर्रियाँ नहीं आने पाती हैं। बेसन हमारे लिए बहुत बेहतरीन पैक है। बेसन ज़्यादातर सभी तरह के त्वचा वालों को सूट करता है। सभी एज ग्रुप वाले इस पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो कम उम्र की गर्ल्स हैं, ज़्यादा उम्र की जो लेडीज़ हैं, जेंट्स हैं, सभी इसका इस्तेमाल करें। यहाँ पर मैं केवल आपको हाथों पर लगाकर दिखा रही हूँ। आपको इस पैक को हाथों के अलावा अपने पैरों पर भी लगाना है। आप इसे अपनी गर्दन पर लगाएं, गर्दन का कालापन जो है वो तेज़ी से हटेगा दोस्तों। सारे डेड सेल रिमूव होंगे। इस पैक को 10 मिनट लगाने के बाद जब आप रिमूव करेंगे इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
बहुत ही इफेक्टिव 100 परसेंट वर्क करने वाली रेमेडी शेयर की है। ब्यूटी पार्लर जाकर पेडिक्योर मैनिक्योर करा कर कराने का ना समय होता है, ना इतना हम लोग पैसा खर्च करना चाहते हैं। घर पर ही अब हम अपने हाथ पैरों को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं, अपनी त्वचा पर चमक ला सकते हैं। मैंने इस पैक को 10 मिनट लगा कर रखा था। 10 मिनट के बाद हल्के गुनगुने पानी से मैं अपने हाथों को धो रही हूँ। ठंड का मौसम है, हल्का गर्म पानी ले। कहीं आपको ऐसा लगे, ऐसा नहीं कि हल्दी का पीलापन लग जाता है हमारे हाथ पैरों में, तो आप हल्के गुनगुने पानी से धोएंगे तो हल्दी का पीलापन बिल्कुल भी नहीं आने पाएगा। सप्ताह में एक बार अगर टाइम है तो सप्ताह में दो बार आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करें, 100 परसेंट रिजल्ट मिलेगा। वीडियो को लाइक करिएगा, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, कमेंट करिएगा।